नमस्कार, prime tv में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ शिखा मेहरोत्रा। शुरुआत करते हैं प्राइम उत्तर प्रदेश की। देश भर में महंगाई की मार झेल रहे लोगों के अच्छे दिन के सपने अभी फिलहाल टूटते नजर आ रहे हैं। राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली में महंगाई की चौतरफा मार पड़ती दिख रही है, जहां दिल्ली में सीएनजी के दामों में एक बार फिर से बढ़ोतरी की गई है। दिल्ली में सीएनजी की बढ़ी हुई कीमतें आज से लागू होंगी। बता दें कि छह दिनों के अंदर दिल्ली में दूसरी बार सीएनजी के दाम बढ़ाए गए हैं। वहीं दिल्ली में एक किलोग्राम सीएनजी के लिए ग्राहकों को पिछहत्तर पिछहत्तर रुपए इकसठ पैसे की कीमत चुकानी होगी। नोएडा गाजियाबाद में सीएनजी अठहत्तर रुपए सत्रह पैसे प्रति किलो पहुंच गई है। कानपुर में सत्ताईस रुपए सत्तासी रुपए चालीस पैसे प्रति किलो सीएनजी पहुंच गई है। राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली, पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश समेत उत्तर भारत के विभिन्न राज्यों में हल्की बारिश और बूंदाबांदी से मौसम का मिजाज बदला है। तापमान में गिरावट आने के साथ भीषण गर्मी और हीटवेव से कुछ राहत मिली है। मौसम विभाग के मुताबिक उत्तर प्रदेश के अधिकतर राज्यों में अधिकतम तापमान चालीस डिग्री से नीचे पहुंच गया है, जो बीते सप्ताह में पैंतालीस डिग्री सेल्सियस के आसपास बना हुआ था। वहीं उत्तर प्रदेश की बात करें तो राजधानी लखनऊ में आज न्यूनतम तापमान अट्ठाईस डिग्री और अधिकतम तापमान उनतालीस डिग्री रह सकता है, जबकि गाजियाबाद में आज न्यूनतम तापमान छब्बीस डिग्री और अधिकतम तापमान इकतालीस डिग्री रह सकता है। बुलंदशहर के शिकारपुर तहसील में सिविल न्यायालय कोर्ट सभागार कक्ष का सांसद भोला सिंह ने शिलान्यास किया। आपको बता दें कि बार एसोसिएशन शिकारपुर के तहसील अध्यक्ष नेम सिंह सूर्यवंशी और सचिव प्रदीप गिरी करीब दो साल से सिविल कोर्ट बनाने की मांग सांसद से कर रहे थे। वहीं जनता से सिविल कोर्ट की सौगात मिलने के बाद शिकारपुर तहसील की जनता ने कहा कि सिविल न्यायालय कोर्ट बनने से बुलंदशहर जाने में जिन परेशानियों का सामना करना पड़ रहा था, अब वो लोगों को उनसे छुटकारा मिल जाएगा।
मैं सभी शिकारपुर वासियों को बधाई और शुभकामनाएं दूंगा और अपने उच्च न्यायालय के जिलाधीशों को धन्यवाद दूंगा कि उन्होंने शिकारपुर के लिए जो ग्रामीण एरिया था उसमें न्यायालय की स्थापना के लिए आदेश दिए हैं। तो ये सौभाग्य की बात है कि अब हमारे जो भी क्षेत्रवासी हैं उनको न्याय के लिए जनपद स्तर पर नहीं जाना पड़ेगा, पूरी प्रक्रिया उनको यहीं पे हो जाएगी। तो आने जाने का उनका समय भी बचेगा और क्योंकि केस अगर यहाँ डाइवर्ट होंगे तो उन केसों को जल्दी।
सिकंदराबाद के गुलावठी में पुलिस से झोलाछाप शादाब हत्याकांड में शामिल एक और शार्प शूटर पच्चीस हजार के इनामी बदमाश को गिरफ्तार कर लिया। उसके पास से एक पिस्टल, बत्तीस बोर और छह कारतूस बरामद किए गए हैं। बता दें कि गत आठ मई को थाना गुलावठी क्षेत्र अंतर्गत डॉक्टर शादाब कुछ अज्ञात बदमाशों द्वारा दिन दहाड़े गोलियां बरसाकर हत्या कर दी गई थी।
एक झोला छाप डॉक्टर जो हापुड़ का रहने वाले थे और गुलावटी क्षेत्र में चर्म रोग की दुकान खोल करके इलाज करते थे मरीजों का, उनकी बड़ी ही सन, सनसनीखेज तरीके से हत्या की गई थी। इसमें किराए के शूटर्स दिल्ली से लाए गए थे और परिवार वालों ने जो मृतक जो मुख्य अभियुक्त इस घटना के हैं उसके ही परिवार के चार लोगों को नामजद कर दिया था। लेकिन हम लोगों ने बहुत गहनतापूर्वक जांच करके रियल शूटर्स जो है प्रकाश में लाए। तीन शूटर्स गिरफ्तार हो चुके थे। चौथा शूटर हसीन नाम का व्यक्ति है जो कबीर नगर दिल्ली का रहने वाला है और बहुत ही शातिर किस्म का अपराधी है। आधा दर्जन से अधिक इसके खिलाफ गंभीर धाराओं के मुकदमे पूर्व से दर्ज हैं।
उत्तर प्रदेश पुलिस द्वारा चलाए जा रहे ऑपरेशन पाताल लोक के तहत बुलंदशहर जिले में पुलिस ने अवैध हथियार बनाने वाली फैक्ट्री का भांडाफोड़ किया है। पुलिस ने यहां से पांच तमंचे, दस अवैध तमंचे, कारतूस के साथ हथियार बनाने वाले उपकरण भी बरामद किए हैं। इसके साथ ही पुलिस ने मौके से एक बदमाश को भी गिरफ्तार किया है। उसके खिलाफ आगे की विधिक कार्रवाई की जा रही है। बता दें कि मामला बुलंदशहर के कोतवाली देहात का है।
कोतवाली देहात पुलिस के द्वारा एक सराहनीय कार्य किया गया है। पूर्व से ही इस कार्य में लिप्त स्वा, स्वालेदीन नाम का अपराधी है जो दरियापुर कोतवाली देहात थाना क्षेत्र का रहने वाला है। इसके कब्जे से पांच बने हुए तमंचे, दस अधबने तमंचे और भारी आरी, सिलेंडर, कटर आदि कुल चालीस उपकरण जो तमंचा बनाने के काम में आते हैं उनकी बरामदगी की गई है और इसे गिरफ्तार कर जेल भेजा जा रहा है।
कि अमृतपुर में हुए दोहरे हत्याकांड के बावजूद पुलिस की शिथिल कार्यशैली लगातार देखने को मिल रही है। पूरा मामला गुलरिया भवन ग्राम का है, जहां चुनावी रंजिश में पहले तो दबंगों ने पीड़ितों के साथ गाली गलौज की और जब युवक ने इसका विरोध किया तो दबंगों ने पीड़ितों पर पथराव और धारदार हथियार से हमला करते हुए एक बच्चे समेत चार लोगों को घायल कर दिया। वहीं जब पुलिस को इस मामले की जानकारी दी गई तो घटना के लगभग एक घंटे बाद मौके पर पहुंची पुलिस ने ही पीड़ित पक्ष के ही एक युवक को थाने में बैठा लिया।
भाई साहब कुछ ना लड़ाई तो पाँच साल से चल
किस बात को लेकर चल रही है?
प्रधान से चलते लड़ाई।
प्रधानी से चल रही है।
हाँ, धीरे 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 बढ़ता ही रहा।
आज क्या हो गया?
आज कुछ ना जब नाते थे हमारे की बातचीत भाई
हम्म।
तो गाली गलौज करते हैं तो तुम्हें जाओ काम सुनने लगो, जाओ गाली आली देने लगो, तुम्हें दोबारा पर आए हमारे।
हाँ।
बलरामपुर के तुलसीपुर थाना क्षेत्र के गनवरिया गांव के पास से सड़क हादसे की एक दिल दहला देने वाली खबर सामने आई है, जहां एक बोलेरो और ट्रैक्टर ट्रॉली की टक्कर से घटनास्थल पर ही पांच लोगों की मौत हो गई, जबकि गंभीर रूप से घायल हुए चार यात्रियों को पुलिस ने आनन फानन में जिला मेमोरियल चिकित्सालय में भर्ती कराया और पुलिस घटनास्थल की जांच करने में जुट गई। तो भीषण सड़क हादसा देखने को मिला है बलरामपुर में, जहां ट्रैक्टर ट्रॉली में जोरदार टक्कर हो गई। तस्वीरों में आप देख सकते हैं किस तरह से भिड़ंत हुई है, कई लोग घायल हो गए हैं। बोलेरो और ट्रैक्टर ट्रॉली में जोरदार टक्कर हुई है, पांच लोगों की मौत हो गई है इस हादसे में। कई लोगों को आनन फानन में जिला अस्पताल भी भर्ती कराया है। आपको बता दें जिला मेमोरियल चिकित्सालय में भर्ती कराया गया है चार यात्रियों को। पांच लोगों की मौत की खबर सामने आ रही है। भीषण टक्कर बताई जा रही है। तेज रफ्तार का कहर एक बार फिर देखने को मिला है बलरामपुर में। बोलेरो और ट्रैक्टर ट्रॉली की टक्कर बताई जा रही है। भीषण सड़क हादसा हुआ है, जिसकी तस्वीरें आप देख सकते हैं स्क्रीन पे, किस तरह से परखच्चे उड़ गए हैं गाड़ियों के और पांच लोगों की मौत की खबर भी इस हादसे में आ रही है। चार लोगों को इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती कराया गया है। बलरामपुर से ये खबर सामने आ रही है, जहां भीषण सड़क हादसा देखने को मिला है। तेज रफ्तार का कहर देखने को मिला है। आए दिन तेज रफ्तार का कहर देखने को मिलता है और बोलेरो और ट्रैक्टर ट्रॉली में जोरदार टक्कर हुई है। तस्वीरों में देख सकते हैं आप किस तरह से गाड़ी के परखच्चे उड़ गए हैं और यात्रियों की, पांच यात्रियों की मौत भी हो गई है। चार को गंभीर रूप से घायल अवस्था में अस्पताल में भर्ती कराया गया है। इस खबर पर हमारे साथ ज्यादा बातचीत के लिए संवाददाता अमित जुड़ चुके हैं बलरामपुर से। संवाददाता अमित, पूरी जानकारी चाहेंगे, कैसे हुआ यह हादसा?
जी मैं बता दूं ये आ, आपको कि बीती रात का मामला है, जहां बोलेरो और ट्रैक्टर में भिड़ंत हो गई। जहां एक तेज रफ्तार में ट्रैक्टर सामने से आ रही थी, वहीं सामने से बोलेरो भी आ रही थी। वहीं जहां दोनों आमने सामने में भिड़ंत हुई, वहीं पीछे से एक बोलेरो आकर और भिड़ गई, जिसमें पांच लोगों की मौके पर मौत हो गई, चार लोग घायल हुए थे। वहीं नजदीकी अस्पताल में घायलों को ले जाकर भर्ती कराया गया, जहां डॉक्टरों द्वारा उनका उपचार किया जा रहा था। वहीं एक जो गंभीर हालत थी कि युवक की उसे मेमोरियल अस्पताल में लाया गया, जहां उसकी मृत्यु हो गई और मरने वाली की संख्या छह हो गई है। वहीं पुलिस ने सभी शव को अपने कब्जे में लेकर बलरामपुर संयुक्त जिला चिकित्सालय में पोस्टमार्टम करवा रही है और वहीं मामले की जांच कर रही है कि कैसे हुआ है हुआ है ये दुर्घटना, जो इतनी बड़ी दुर्घटना हुई है जिसमें छह लोगों की मौत हो गई है और ये सब नशे में थे, कैसे एक्सीडेंट हो गया, रफ्तार थी, आए दिन ये कहर रफ्तार को देखने को मिल रहा है जिले में, क्योंकि यहाँ पे जो यातायात के नियम है उनका पालन लोग नहीं कर रहे हैं और यातायात नियमों का पालन करने की लोगों की जरूरत है।
जी
जी शिखा जी,
जी अमित, अगर बात करें घायलों की तो उनकी हालत अब कैसी बताई जा रही है? कितने लोग अस्पताल में अभी भी भर्ती हैं?
अब चार लोग भर्ती हुए थे जिनमें एक की मृत्यु हो गई अस्पताल में, तीन लोग हैं जो अभी वो स्वस्थ हैं।
जी बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए, तमाम जानकारी के लिए। इस खबर पर हमारे संवाददाता अमित जुड़े थे बलरामपुर से। अलीगढ़ के थाना छर्रा क्षेत्र में बीती उनतीस अप्रैल को व्यापारी के साथ लूट की घटना में पुलिस ने चौदह मई को आरोपी को हिरासत में लिया था, जिसके बाद आरोपी गजे की अचानक तबीयत बिगड़ने पर उसे अस्पताल में भर्ती कराया गया, जहां इलाज के छह दिन बाद आरोपी की मौत हो गई। वहीं सब पूरे मामले के सामने आने पर थाना प्रभारी और कांस्टेबल पर जानलेवा हमले के आरोप में हत्या की धाराओं में शिकायत दर्ज करते हुए पुलिसकर्मियों के खिलाफ एस एस पी कलानिधि नैथानी ने टीम का गठन करते हुए मामले की निष्पक्ष जांच करने के आदेश दिए हैं।
थाना छर्रा के संबंध में क्षेत्राधिकारी छर्रा द्वारा अवगत कराया गया है कि उनतीस अप्रैल को वहां पर एक व्यापारी के साथ उसकी गाड़ी पर एक फोर व्हीलर से टक्कर मारकर लूट की घटना कारित की गई थी, जिस संबंध में उस घटना का शीघ्र अनावरण किया गया, उस वाहन को भी बरामद किया गया था और उस ड्राइवर को गिरफ्तार किया गया। पूछताछ में जो प्रकाश में अभियुक्त थे उनमें से एक अभियुक्त राहुल पुत्र गजेंद्र, जिसका आपराधिक इतिहास भी है, उस अभियुक्त को जब पुलिस जो क्षेत्राधिकारी द्वारा अवगत कराया गया है कि जब उसको गिरफ्तार किया गया और उसको लाया जा रहा था तो उसकी हालत बिगड़ गई। उसी दिन उसको जो है अस्पताल में भर्ती कराया गया था, जहां वो चिकित्सा।
खबर बदायूं से है, जहां थाना क्षेत्र के दूसरे समुदाय के युवक ने सोशल मीडिया पर आपत्तिजनक पोस्ट डालकर माहौल बिगाड़ने की कोशिश की। इस पर पुलिस ने मामला दर्ज कर आरोपी को गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस ने उसे जेल भेज दिया। शुक्रवार को नगर पंचायत गुलड्रिया निवासी तमाम लोग मूसा झाग थाना पहुंचे और उन्होंने पुलिस को बताया कि गुलडिया निवासी इमरान ने फेसबुक पर आपत्तिजनक पोस्ट डाला है, इससे कस्बे का माहौल खराब हो रहा है। मामले को पुलिस ने गंभीरता से लेते हुए आरोपी की तलाश में उसके घर दबिश दी और उसे गिरफ्तार कर लिया। उसके खिलाफ I T act और धार्मिक भावनाएं भड़काने के आरोप में एफ I R दर्ज की गई है।
जनपद बदायूं के थाना मूसाझाग में कल एक व्यक्ति ने अपने फेसबुक I D से एक धर्म विशेष के एक देवता का अश्लील फोटो वायरल किया, जिसके जिस पर तत्काल उचित धाराओं में अभियोग पंजीकृत करके उस व्यक्ति की तत्काल गिरफ्तारी कर ली गई है। उसको जेल भेजा जा चुका है और।
औरैया थाना एरवा कटरा में मालखाने में जुमा जमा पुरानी शराब को पुलिस अधीक्षक और अपर पुलिस अधीक्षक के निर्देश में जे सी बी की मदद से थाना परिसर की जमीन में जे सी बी की मदद से गड्ढा खुदवाकर नष्ट कराया गया है। जबकि इस दौरान एक हजार तीन सौ बारह लीटर शराब, जिसकी कीमत करीब तीन लाख उनतीस हजार एक सौ बीस रुपए बताई जा रही है, उसे नष्ट कर दिया गया। औरैया में दबंगों के हौसले बुलंद हैं, जहां रंगदारी न देने पर युवक की दबंगों की जमकर पिटाई कर दी गई। वहीं पिटाई का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। वायरल वीडियो होने पर औरैया पुलिस अधीक्षक ने मामले को गंभीरता से लेते हुए आरोपियों के खिलाफ कोतवाली औरैया में मामला दर्ज कराया है और आरोपियों की गिरफ्तारी के लिए टीमें गठित कर दी गई हैं। वहीं आरोपियों पर पुलिस अधीक्षक द्वारा इनाम की भी घोषणा की गई है। आरोपियों के खिलाफ गैंगस्टर की कार्रवाई की जाएगी। वहीं एक आरोपी को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है।
थाना कोतवाली जनपद औरैया में वायरल हो रहे एक वीडियो के संबंध में जानकारी करने पर प्राप्त हुआ जानकारी करने पर ज्ञात हुआ है कि पंद्रह पाँच दो हज़ार बाईस को एक पेट्रोल पंप के पास में ऋतिक शुक्ला नाम के व्यक्ति के साथ प्रांशु चौबे और अन्य दस बारह पंद्रह लोगों ने मारपीट कर दी थी और जिसमें वहाँ थाने पर थाना कोतवाली पर एफ I R कायम है। इनमें से एक व्यक्ति को थाना कोतवाली द्वारा अरेस्ट।
प्राइम उत्तर प्रदेश में फिलहाल इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए prime tv.
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।